दोस्तों नमस्कार, Study Job Line में आप सभी का स्वागत है। Delhi police constable new vacancy के लिए एसएससी की तरफ से Online Form Date और साथ ही आपके एग्जाम डेट के लिए शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों एसएससी की तरफ से नोटिफिकेशन जारी करने के साथ ही काफी ज्यादा कमेंट्स आ रहे हैं कि ऑनलाइन फॉर्म शुरू होने में इतना समय क्यों लगा, इतनी लेट ऑनलाइन फॉर्म क्यों। चलिए दोस्तों पूरी जानकारी आज दिल्ली पुलिस न्यू वैकेंसी की देखते हैं। यहाँ पे दोस्तों एसएससी की तरफ से देखिए कल रात को ही नया नोटिस जारी किया गया, ये आप देख सकते हैं। इसके अंदर दिल्ली पुलिस की सारी भर्तियां हैं, ठीक है, constable driver, head constable AW TPO, head constable ministerial, इसके अलावा आपकी एमटीएस की सारी वैकेंसीज दिल्ली पुलिस की इसके अंदर हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में बात कर रहे हैं दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भर्ती की। तो ये देख लीजिए, recruitment of constable executive male and female examination 2022, यह है दोस्तों आपकी मेन भर्ती। और इसके लिए दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म कब से शुरू होंगे, तो ये देखिए, ये आपकी है डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट और ये है क्लोजिंग डेट। तो डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट है आपकी 9 जनवरी 2023, यानी दोस्तों 9 जनवरी को दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भर्ती के ऑनलाइन फॉर्म शुरू होंगे और खत्म होंगे 12 फरवरी को, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर देखिए तकरीबन एक साल है, आज से लगभग एक साल बाद में आप मान सकते हैं आपके ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो रहे हैं। तो दोस्तों काफी ज्यादा विद्यार्थियों के कमेंट आ रहे थे कि इतना लेट क्यों हुआ। काफी सारी न्यूज आ रही थी कि दिल्ली पुलिस के साथ, दिल्ली पुलिस ने एसएससी के साथ एमओयू साइन कर लिया है, तो फिर इतनी लेट भर्ती क्यों हुई। देखिए दोस्तों ये न्यूज आई थी कि दिल्ली पुलिस भर्ती का एमओयू साइन कर लिया गया है एसएससी के साथ में, और दोस्तों बिल्कुल सही भी है, एमओयू साइन किया गया तभी तो यहाँ पे एसएससी की तरफ से शेड्यूल जारी किया गया। लेकिन दोस्तों दिल्ली पुलिस की टोटल 7 भर्तियां हैं, 6 से 7 अलग अलग पोस्ट के ऊपर। अब इन सभी भर्तियों को एसएससी एक साथ तो करवा नहीं सकता और इसीलिए यहां पर एसएससी ने एक पूरा शेड्यूल बनाया है, टाइम टेबल। सबसे पहले यहां पर देखिए दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल की भर्ती है जो आपकी 2022 में मई में आ रही है, ठीक है। उसके बाद में आपकी ड्राइवर की, एमटीएस की, ऐसे करके पूरा टाइम टेबल तैयार किया गया है। और दोस्तों इसी टाइम टेबल में कांस्टेबल वाली भर्ती को लास्ट में रखा गया, इसलिए दोस्तों ये भर्ती आपकी हम कह सकते हैं कि लेट हो गई, ठीक है। अब एक साल बाद में 9 जनवरी को इसके लिए नोटिफिकेशन आएगा और आवेदन शुरू हो जाएंगे। एग्जाम इसका मई 2023 में है। तो दोस्तों एमओयू तो साइन किया गया था, सही बात थी वो, लेकिन यहाँ पे एमओयू साइन होने के बाद में हम सब जो उम्मीद लगा रहे थे कि कुछ ही दिनों में, कुछ ही महीने में फार्म शुरू हो जाएंगे, अब वो उम्मीद यहाँ पे टूट गई है क्योंकि वैकेंसी ज्यादा है, ठीक है। 5 से 6 अलग अलग भर्तियां हैं दिल्ली पुलिस की, तो सभी एक साथ एसएससी नहीं करवा सकता, इसलिए उनका एक शेड्यूल बनाया गया है जिसमें कांस्टेबल वाली भर्ती है वो हम दुर्भाग्यवश कहें या कुछ भी कहें, लेकिन उसको लास्ट में रखा गया है ताकि ये चुनाव के नजदीक भी रहे। इसका यह भी एक उद्देश्य है क्योंकि दोस्तों 2024 में चुनाव है, आप सब जानते हैं, और 2023 में वैकेंसी का आना, इसका चुनाव के ऊपर भी प्रभाव पड़ सकता है, तो हो सकता है सरकार का इसके पीछे चुनाव वाला भी एक लक्ष्य हो।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं अब आपको पूरी जानकारी अच्छे समझ में आ गई। आपके लिए खास इन्फॉर्मेशन दोस्तों, घर बैठे आप अपनी किसी भी एसएससी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। दिल्ली पुलिस हो या कोई और एसएससी की एग्जाम, बिल्कुल फ्री में आपके लिए हम क्लासेस चला रहे हैं। हमारे Unacademy की प्रोफाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर लीजिए। सबसे पहले आपको Unacademy ऐप डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, उसके बाद में आपको हमारी प्रोफाइल को फॉलो कर लेना है। फिर आपको नोटिफिकेशन क्लासेज के मिलते रहेंगे जब भी लाइव क्लास शुरू होगी और आप घर बैठे अपने एग्जाम की तैयारी कर पाएंगे। जब भी आप कोई भी क्लास चलाएं पहली बार जाके तो आपसे एक कोड पूछेगा, उसमें SJL2021 लगा देना, फिर आप क्लासेस बिल्कुल फ्री में देख पाएंगे। ठीक है, एक रुपया भी आपको नहीं देना है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।